वेल, बच्चों अगर आप नीट की तैयारी करते हैं तो आप लोग के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखना। अगर आप लोग ये प्लान कर रहे हो कि मैं कोचिंग क्लासेस ज्वाइन करूं 25 के प्रिपरेशन के लिए, 24 के लिए क्रैश कोर्स ज्वाइन करने के लिए, सरकार ने बहुत स्ट्रिक्ट यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशन बना दिया है। अगर आपके कोचिंग वाले अगर ये नहीं कर रहे हैं तो उनका कोचिंग जो है वो एक या दो दिनों में बंद कर दिया जाएगा। अभी पूरा रूल्स एंड रेगुलेशन क्या है और ये क्यों बनाया गया है, इनके बारे में हम बात करेंगे और ये स्पेशली नीट और जेई वाले बच्चों पर फोकस किया गया है। सो, इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर से देखना। इसको आप लोग 1.5x स्पीड पर लगा लो। मैं प्रॉपर पूरा रेगुलेशन है ना मैंने हाईलाइट करके लाया हूँ, जो भी मेजर पॉइंट्स है आप लोग के लिए वो हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहली बात है कि ये रूल्स एंड रेगुलेशन बनाने की जरूरत क्यों पड़ी। सरकार को ये पता है कि बहुत सारे जो प्राइवेट कोचिंग्स हैं उनमें इतना ज्यादा बच्चों में प्रेशर डाल देते हैं कि जिससे कि बच्चे जो है सुसाइड के केसेस जो है वो बहुत बढ़ गए हैं। अब एक ही क्लासरूम में इतने ज्यादा बच्चों को बैठा दिया जाता है कि कभी-कभी गर्मी की वजह से वहां पे आग लग जाता है। तो fire incident, lack of facilities, वादा कुछ और करते हैं देते कुछ और है, है ना। ये बहुत सारे इश्यूज की वजह से सरकार बहुत ही यहाँ पे कॉशियस थी। और अभी आपको ये भी याद होगा तो बहुत सारे बच्चे जो नीट की तैयारी करते हैं वो डमी स्कूल लेते हैं। अब डमी स्कूल्स के भी लाइसेंस कैंसिल किए जाएंगे, इस रेगुलेशन में बोला गया है। इस वीडियो को तुम एंड तक जरूर से देखो, घर के कोने में चले जाओ। आइए आगे बढ़ते हैं। अब ये रेगुलेशन सिर्फ और सिर्फ किसके लिए वैलिड है? ये प्लस टू लेवल के लिए वैलिड है। मतलब क्या, जो बच्चे ग्यारहवीं बारहवीं में हैं उनके लिए रेगुलेशन बनाया गया है जी। अब ये इंप्लीमेंट कौन करेगी, तो आपके स्टेट गवर्नमेंट यहाँ पे करने वाली है। सेंटर की तरफ से रेगुलेशन दे दिया गया, गाइडलाइंस दे दिया गया है। आइए अब आगे की ओर बढ़ते हैं जी। अच्छा अब देखिए ये बोला गया है, अगर आप पॉइंट नंबर टेन देखिए तो यहाँ पे ये बोला गया है कि जो आपका एनईपी है 2020 में जो आपका एनईपी आया था उसके हिसाब से ये बोला गया कि कोचिंग के कल्चर्स को हम लोग को एकदम खत्म करना है। बिकॉज बहुत बारी क्या होता है कि कोचिंग में आपको बहुत एक्स्ट्रा पढ़ा दिया जाता है और सिलेबस में वो टॉपिक होता ही नहीं है, जिसकी वजह से एक गलत इंपैक्ट बच्चे के ऊपर पड़ता है। तो वे चाहते हैं कि वो जो कल्चर है, coaching culture of the today and its harmful impact, उसको उनको खत्म करना है। इसके लिए उन्होंने रेगुलेशन बनाया है जी। आइए आपको धीरे धीरे सब समझ में आएगा जी। अगर आप देखेंगे तो एनटीए को डायरेक्शन दिया गया है, एनटीए को साफ साफ गवर्नमेंट ने डायरेक्शन दिया है क्या कि जो भी तुम लोग पेपर बनाओगे अब वो पेपर आपका कॉन्सेप्चुअल होना चाहिए और अंडरस्टैंडिंग बेस्ड होना चाहिए जी, ठीक है। And ability to apply the knowledge and shall aim to eliminate the need for the taking coaching for this examination. अब समझ रहे हो, सरकार ने ये बोला एनटीए को जो भी आप पेपर बना रहे हो वो ऐसा बनाओ कि वो एनसीईआरटी के अंदर से ही हो और बच्चे को सिर्फ कोचिंग करने के लिए एक्स्ट्रा पैसा ना देना पड़े। मतलब जो बच्चा स्कूल में पढ़ रहा है वही पढ़ाई से वो अपनी एंट्रेंस एग्जाम भी क्रैक कर ले जी। अच्छा, इसके लिए उन्होंने क्या किया जी मुन्ना, एक तो सीयूईटी को लॉन्च किया। तो सीयूईटी आपका कंप्लीटली किसके ऊपर चलता है जी, वो प्रॉपरली सिलेबस जो एनसीईआरटी वाला वही फॉलो होता है। फिर उन्होंने ये बोला यहाँ पे साफ साफ अभी अभ्यास ऐप के ऊपर भी उन्होंने काम शुरू कर दिया। क्या बोला है, in order to help the student practice well for NEET UG and JEE main entrance examination, जो एनटीए है had launched a mobile app national test Abhyas. जो आपका अभ्यास ऐप है उसको इन्होंने रीलॉन्च किया है।
To facilitate the candidate access to the higher quality of mock test online free of cost. मतलब यहाँ पर जो क्वेश्चंस होंगे वो बहुत हाई क्वालिटी के होंगे और यहाँ के क्वेश्चंस आपको पेपर में देखने को मिलेंगे जी। इसका मतलब सबसे पहले आप लोग अभ्यास, आप लोग ज्वाइन ऐप डाउनलोड कर लो और मैं अभ्यास ऐप में से सारे क्वेश्चंस निकाल रहा हूँ और हम लोग उसको आपको सॉल्व करवाने वाले हैं अनअकैडमी के फ्री स्पेशल क्लास पे, ये मेरी गारंटी है आपके लिए। आगे की ओर बढ़ते हैं, और कुछ नहीं है यहाँ पे। अच्छा, अब ये गाइडलाइंस लाने की आवश्यकता क्यों पड़ी वो भी उन्होंने लिखा हुआ है। क्या? To provide the framework for registration and regulation of coaching centres. आपने देखा होगा ना कि आपके गली मोहल्ले में बहुत सारे कोचिंग खुले हुए हैं, इनको रेगुलेट करना है, इनको लाइसेंस देना, अगर ये लाइसेंस नहीं रहेगा तो वो कोचिंग ऑपरेट नहीं कर सकते हैं जी। Okay, to suggest the minimum standard requirement for a coaching centre. होता था ना कि भाई दस बाय दस का कमरा, उसमें सौ बच्चे ठूस के बैठे हुए हैं, वो नहीं चलेगा। एक प्रॉपर तुम्हारा स्टैंडर्ड मिनिमम क्राइटेरिया बनाया जाएगा जी। अच्छा, कितने बच्चे आपके कोचिंग में एनरोल करेंगे इसका भी रेगुलेशन रहेगा। पहले कोई रेगुलेशन नहीं था, जितने बच्चे हैं लपेटो, अब ऐसा कुछ नहीं, आपको लाइसेंस दिया जाएगा कि सौ ही बच्चे आपको अलाउड होंगे। और ये भी बोला गया है सरकार की तरफ से कि बच्चों को यहाँ पे प्रॉपरली साइकोलॉजिकल काउंसलिंग भी देना है जी। कोचिंग सेंटर द्वारा साइकोलॉजिकल जो काउंसलिंग है वो भी आपको प्रोवाइड करवाना है जी। अच्छा, फिर उन्होंने ये बोला है कि कोचिंग का मतलब क्या, वो जगह जहां पे पचास से ज्यादा बच्चे यहाँ पे पढ़ाई करते हैं उसको अपन कोचिंग कहते हैं जी। ठीक है, अब आगे की ओर बढ़ते हैं। ये सब आपके काम करने जो आपके काम क्या है वो मैं बताता हूँ जी। अब देखो जी, अब कोचिंग वाले को एक स्ट्रिक्ट गाइडलाइंस ये दिया गया है कि no coaching centre engage a tutor, ऐसे ट्यूटर जिनके पास क्वालिफाइड पढ़ाने का वो तरीका हो, मतलब जिन्होंने ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है। ओके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जी। अच्छा, और तुम बहुत देखते हो ना मिसलीडिंग करते हैं भाई, जो बच्चा है टॉपर पढ़ा उधर से लेकिन बैनर इस इंस्टीट्यूट ने लगा दिया, तो भी देखना, मेक मिसलीडिंग प्रोमिसेस और गारंटीड ऑफ रैंक्स और good marks to a parents and student for enrolling them in the coaching centre. ये भी कोचिंग वालों को अलाउड नहीं होगा जी। अच्छा, और ये सबसे बड़ा क्राइटेरिया रख दिया इन्होंने क्या, कि अगर कोचिंग में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आपका कम से कम उम्र जो है वो सोलह साल होना चाहिए। अगर तुम पंद्रह साल नौ महीने के हो तो तुम्हारा एडमिशन नहीं होगा। और नीट वाले बच्चे एग्जाम कब देते हैं? सत्रह साल की उम्र पे देते हैं। कोचिंग कब से ज्वाइन करते थे वो लोग? चौदह साल की उम्र से। अब नहीं चलेगा, कम से कम तुम्हारा उम्र जो है वो सोलह साल होना ही चाहिए अगर आपको कोचिंग ज्वाइन करना है तो। ठीक है। अच्छा, अब उसके बाद आपका जो रजिस्ट्रेशन जो स्पेस किया गया है उतने ही स्पेस में आप पढ़ा सकते हो, एक्स्ट्रा स्पेस में आप पढ़ा नहीं सकते हो जी। अच्छा, अब जिस भी कोचिंग में जा रहे हो उस कोचिंग का प्रॉपर वेबसाइट होना चाहिए और उस वेबसाइट में ना डिटेल्स आपके अपलोडेड होना चाहिए। अब एक कोचिंग वाला फीस बोल रहा है पचास हजार और जब तुम वहां पे जा रहे हो तो वो कह रहा है कि सेवेंटी फाइव थाउजेंड बुक्स लेके, ये लेके, वो लेके, ऐसा नहीं। जो फीस आपके वेबसाइट पे बताया गया है वही फीस आपको चार्ज करना है। अगर आप उससे ऊपर चार्ज करोगे आपको पेनाल्टी या तो आपका लाइसेंस जो है वो कैंसिल हो सकता है। आइए जी, और प्रॉपर आपको इजी एग्जिट पॉलिसी, इसका मतलब कि अगर बच्चा एक साल के लिए एनरोल किया है, अगर वो छह महीने में चाहता है कि आपका कोचिंग छोड़ देने को, तो छह महीने का जो बचा हुआ पैसा है वो आपको रिफंड किया जाए। प्रॉपर रिफंड पॉलिसी भी आपके पास होना चाहिए जी। और कितने बच्चे आपकी एनरोल कर रहे हैं उसका डिटेल आपको अपने वेबसाइट पर डालना होगा। तो ये कोचिंग वालों को के लिए बोला गया है जी। अच्छा, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है मुन्ना, थोड़ा ध्यान सुना कि कोचिंग वालों की फीस के लिए क्या है जी। अगर तुम्हारे कोई कोचिंग वाले अगर ये रूल्स को फॉलो नहीं कर रहे हैं, मैं तुमको एक नंबर प्रोवाइड करवाता हूँ, तुम उस पर कंप्लेन रेज कर सकते हो। क्या tuition fees for a different courses curriculum being charge shall be a fair and reasonable, ठीक है। और जो भी तुमने पैसा भरा है उसका रिसिप्ट आप लोग जरूर से ले लीजिएगा जी। अच्छा, प्रोस्पेक्टस जो आपको मिलता है उसमें जो ड्यूरेशन लिखा गया है कोर्स कंप्लीशन का, उसी कंप्लीट उसी ड्यूरेशन में कंप्लीट होना चाहिए, उससे एक्सीड नहीं करना चाहिए। Number of classes, lectures, tutorials, hostel facility and the fees being charge, easy exit policy, fee refund, ये सब भी आपको दिया जाए कि अगर कोई बच्चा चाहता है कि छोड़ दे तो वो छोड़ सकता है जी। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट बात बोला गया है। बहुत सारे कोचिंग वाले कहते हैं ना कि तुमसे फीस ले लेते हैं, फिर एक महीने बाद कहते हैं कि बैग के लिए अलग पैसा दो, नोट्स के लिए अलग पैसा दो, वो बिल्कुल अलग चलेगा नहीं। इन्होंने बोला हुआ है क्या, the prospectus, notes and other material shall be supplied by the coaching centre to their enrolled student without any separate fees thereof. अगर कोई कोचिंग वाला तुमसे पैसा मांग रहा है, तुम कंज्यूमर फोरम में सीधा ये रेज कर सकते हो, उनके ऊपर अच्छा खासा पेनाल्टी पड़ जाएगा जी। क्लियर है? अच्छा, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट एक लास्ट में बोला गया क्या, if the student had paid for the course in the full, अगर एक बच्चे ने पूरा पेमेंट कर दिया है एक्स एक्स वाई जी इंस्टीट्यूट में, and leaving the course in the middle, अगर वो छह महीने बाद छोड़ दे रहा है prescribe period, student will be refunded from out of the fees. उस बच्चे को पूरा पैसा मिलना चाहिए। ये कोटा के बड़े बड़े कोचिंग वाले ऐसा करते हैं, बच्चे भाई पूरा पैसा तो ले लेंगे, बच्चा पढ़ नहीं पाता तो चले जाता अपने गांव, उनको पैसा रिफंड नहीं मिलता है, तो अब उनको रिफंड करना पड़ेगा पूरा बच्चों को पैसा, ठीक है। Deposited earlier for the remaining period on pro rata basis within the ten days, और ये दस दिन के अंदर ही उनको ये रिफंड करना पड़ेगा, ठीक है। आ जाओ जी। अच्छा, अब एक बात और बोला गया है कि अगर तुमने उस कोचिंग का अगर हॉस्टल भी लिया है, है ना, हॉस्टल लिया और तुमने छह महीने में कोर्स छोड़ दिया है, तुमको हॉस्टल फीस भी रिटर्न मिलेगा। लास्ट में लिखा गया है, if the student is staying in the hostel of the coaching center then the hostel fees and mess fees will also be refunded, ठीक है। तो ये सारी बातें यहाँ पे बोली गई है। और क्या बोला गया है यहाँ पे देखो, अच्छा यहाँ पे मेन खेला हो गया है, सीधा सीधा सरकार कह रही है कि आपको कोचिंग का टाइम उस टाइम पे बिल्कुल नहीं रखना है जिस समय बच्चे का स्कूल या कॉलेज होता है। देखो क्या बोला गया है, coaching classes for those student who are also studying in the institution school shall not be conducted during their institution या school hours, so that regular attendance in such a institution or schools remain unaffected and also to avoid the dummy schools. Dummy schools के ऊपर अब कार्रवाई होना शुरू होने वाला है जी। मतलब अगर आप एक्स वाई जी इंस्टीट्यूट में जाते हो और तुम्हारी क्लासेस जो है वो नौ बजे से लेके एक बजे तक चल रही है, और एज पर द सीबीएसई अगर वो स्कूल टाइम है तो आपको क्लासेस नहीं चलाना है, वरना आपकी वाट लग जाएंगी। अच्छा, अब यहाँ पे एक और एक बात बोली गई है क्या, कि टीचर्स को और स्टूडेंट्स को वीकली ऑफ दिया जाए। नॉर्मली अपने इधर क्या होता है, संडे को एक्स्ट्रा क्लासेस लोग लेते हैं, बिल्कुल नहीं, आपको वीकली ऑफ यहाँ पे दिया जाएगा जी।
क्लियर है? अच्छा, फिर बाद में यहाँ पे और एक चीज ये बोला गया कि बच्चों को रिलैक्स करने का पूरा पूरा टाइम दिया जाए और आपको इस तरीके से छुट्टी को डिजाइन करना है, इस तरीके से आपको छुट्टी को डिजाइन करना है कि बच्चे फंक्शंस में अपने गांव या घर जा सकें। सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये लिखा गया क्या कि coaching centre shall conduct a coaching class in the way that कि जो कोचिंग का जो टाइमिंग होगा ना वो पांच घंटे से ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक है, पांच घंटे से तुम्हारा ऊपर नहीं होना चाहिए। And the coaching hour should neither be too early in the morning. इसका मतलब नहीं है कि छह बजे तुम्हारा कोचिंग शुरू होना चाहिए, नहीं, अर्ली भी नहीं होना चाहिए और लेट नाइट भी तुम्हारा कोचिंग नहीं चलना चाहिए, और कोचिंग चले तो सिर्फ सिर्फ पांच घंटे चलना चाहिए। कोटा वाले तो बैंड बज जाएंगी, बच्चों को तो आठ बजे बुलाते पहला बैच, दूसरा बैच एक बजे आती है, तीसरा बैच छह बजे आती है, अब नहीं चलेगा। तुमको ऐसी सुबह क्लासेस नहीं लेना है क्योंकि वो स्कूल आवर्स है, ठीक है। आफ्टरनून में आपको टाइम मिलेगा उसमें लेना है, लेट इवनिंग तक आपको क्लासेस बिल्कुल भी नहीं कंडक्ट कराना है, ये सरकार की तरफ से नियम आपका आ गया है जी, ठीक है। हम्म, अच्छा, वही बात हमें बोला गया कि कोई भी बच्चा सोलह साल से कम उम्र का है उसको आपको एनरोल नहीं करवाना है जी। अच्छा, दूसरी बात ये बोली गई है कि अगर आपका जो भी मॉक टेस्ट हो रहा है ना उसका रिजल्ट है ना पब्लिकली अनाउंस नहीं करना है। बच्चा सुसाइड क्यों करता है? अब मॉक टेस्ट हुआ उसका वीकली, कोचिंग वाले बना दिए कि अरे यार इनका आया है माइनस दो नंबर, अब बच्चा डिप्रेशन में आके गलत कदम उठा लेता है, तो वो नहीं करना है। यहाँ पे आपको कॉन्फिडेंशियल रखना है बच्चों का पूरा कैपेबिलिटी है ना, लिखा गया यहाँ पे, कहाँ पे गया, हाँ देखो, coaching centre shall not make the public the result of the assessment test conducted by it. Okay, उसको तुमको कॉन्फिडेंशियल रखना है, ठीक है, और उस बच्चे को प्रॉपरली आपको गाइड भी करते रहना है जी। और सब इसमें कुछ भी बातें आप लोग के काम लायक नहीं है, सब कोचिंग वालों के लिए जी। अच्छा, और आपको मुन्ना अगर कोई कंप्लेंट अगर आप कर रहे हो तो आपको within a one week government की तरफ से भी आपका उसका रुझान मिल जाएगा। आ जाइए, अगर आपके कोचिंग वाले ये बात नहीं मान रहे तो उसको पहला पेनाल्टी जो होगा पच्चीस हजार का होगा, दूसरा पेनाल्टी एक लाख का होगा, और अगर बार बार अगर वो किए तो उनका लाइसेंस भी कैंसिल कर दिया जाएगा, ठीक है। अच्छा, जो प्रोसीजर है तुम्हारे पास वो कोचिंग वालों का है, वो लोग कैसे अपील करेंगे इसको जी। तो ये अपडेट सरकार की तरफ से बहुत ही बड़ा कदम उठाया गया बच्चों के रिस्पेक्ट से। आई होप कि ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगा रहेगा, कुछ भी डाउट रहेगा और तुमको कैसा लगा ये इनिशिएटिव सरकार की तरफ से मुझे जरूर से कमेंट सेक्शन में बताना। और एक गुड न्यूज आप लोग के लिए बच्चों, हमारी एनएफएसटी की test is also going on, जो कि प्रॉपरली नीट के लेवल का पेपर है, आप जरूर से इसमें भी एनरोल कर सकते हैं by just only seven ninety nine rupees. I hope कि वीडियो आप लोग को अच्छा लगा रहेगा। मिलता है आपको अगले वीडियोस में, अभी के लिए बस इतना ही। थैंक यू, जय हिंद, बाय बाय।